नमश्कार दोस्तों, हमारे चनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तों आपने अक्सर देखा होगा कि लोग अपने हाथ पर काले रंग का धागा बानते हैं परन्तु आज हम आपको वह खास जगा बताएंगे जिस जगा काला धागा बानने से कोई भी परिशानी आपको शू नहीं पाएगी दोस्तों शास्त्रों में काले धागे से जुड़े अनेक परकार के उपाई बताए गए हैं ऐसा माना जाता है कि काला धागा पहनने से व्यक्ति हर प्रकार के बुरे दोश एवं बुरी नजर से बचा रहता है अगर मनुश्य के हाथ में या गले में काला दागा बंदा हुआ हो तो नज़र लगाने वाला व्यक्ति और उसकी द्रिश्टी को यह दागा बंग कर देता है जिस से नज़र लगने का कोई भी धर नहीं रहता लोग अपने गले या हाथ में अक्सर काला दागा बाद के रखते हैं उनके अंदर सकरात्मक उर्जा का संचार बना रहता है यहां तक की तग्यानिक भी ये कहते हैं की काला रंग उर्जा को अवशोशित कर लेता है जब आप काला दागा शरीर में धार्ण करते हैं तो आपके उपर आने वाली हर प्रकार की बुरी नजर और बुरी हावाई अवशोशित हो जाती हैं आपके उपर इनका प्रभाव नहीं पड़ता जी हां हमारे शरीर के आसपास एक सुरक्षा कवच बन जाता है इसके साथ साथ शनी दोश में भी काला दागा बानने से शनी का तुष्प्रभाव खतम हो जाता है यही कारण है कि अनेक संत लोग शनी के प्रकौप से बचने के लिए काला दागा पहनने की सलाह देते हैं आज हम आपको एक ऐसा विशेश उपाई बताने जा रहे हैं जो आपको हर कार्यों में सफल बनाएगा दोस्तों आपको रिश्मी काला दागा बजार से लाना है और किसी भी हनुमान मंदिर में जा कर इस काले धागे को अपने हाथ में ले ले और नो चोटी-चोटी गाठ बाध ले और इसे हनुमान जी के चरणों में अर्पित कर दे और फिर इस मंतर को बोले इस मंतर को बोल कर इस काले धागे को आप अपने बाएं हाथ में धारन कर ले इस उपाए से आपका दुश्मन भी आपका दोस्त बन जाएगा और आपके चारों और खुशी ही खुशी मिलने लगेगी तो उम्मीद है दोस्तों आपको हमारी ये जानकारी अच्छी लगी होगी अगर जानकारी अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें धरन्यवाद